ग्यारा अगस्त को पूरा देश रक्षा बंदन का तोहार सेलिब्रेट करने वाला है। अगस्त के बीच होंगे। लेकिन फिर भी आरुनिता ने इस special day को अपने तरीके सेलिब्रेट करने की पूरी तैयारी कर लिया है। कि चाहें राकी एक दिन बाद बाद है या एक दिन पहले लेकिन अरुनिता अपने हाँ से अपने भाई को राकी बादने वाली है। उन्होंने तैय कर लिया है कि वो अपने परिवार के साथ ये तोहार सेलिब्रेट करेंगी। तो अरुनिता के राकी फैस्टिबल की कहानी तो पता चल गए लेकिन पवन दीप कहा है। क्या है उनकी अपडेट ये जानने के लिए फैंस इंतजार में बैठें कि क्या पवन दीप इस राकी अपने घर नहीं जा रहे है। क्या वो ये राकी का तौहार अपनी बैंट जोती दीप और चामी दीप के साथ सेलिब्रेट नहीं कर पाएंगे। सेदियूल की वज़े से पवा नारुनिता सुपस्टार सिंगर्टू की शूटिंग भी नहीं कर पाएंगे पहले नहीं गेल इवेंट अटेंड करना था और इस इवेंट के दो दिन बाद यानी 11 अगस्त को पवा नारुनिता दिल्ली में एक बड़ा इवेंट करने वाले हैं पवा नारुनिता 11 अगस्त को जो इवेंट करने वाले हैं वो कोई छोटा मोटा नहीं है बल की दिल्ली सरकार की तरफ से ही इवेंट होने वाला है इस इवेंट में स्पेशली पवा नारुनिता को भी बुलाया गया है जैसा कि आप जानते हैं कि पवा नारुनिता की गिंत अब बड़े सिंगर्स में आने लगी है इन्हें बड़े बड़े शो उसमें बुलाया जाने लगा है ऐसे में पवन अरुनिता इस बड़े शो का हिस्सा बनने के लिए दिल्ली आ रहे हैं और पवन अरुनिता को देखने के लिए 11 अगस्त को धिर सारे फैंस की भीड इखटा होने वाली है हम आपको पवन अरुनिता के इस बड़े शो की पूरी जानकारी देते हैं कि आखिर ये शो कहां होने वाला है और कौन कौन आने वाला है लेकिन उससे पहले मेक शूर कि आपने हमारे चानल मिलम नियूस को सस्क्राइब किया हो अगर नहीं तो सबसे पहले मिल अब नियूस को सस्क्राइब करें ताकि पवन अरुनिता से जुड़ी हर एक अपडेट आपको सबसे पहले मिले पवन अरुनिता की परफॉर्मस देखने के लिए इस इविंट में दूर दूर से लोग आने वाले हैं काफी जादा लोगों की भीड इखटा होने वाली है आ पवन अरुनिता इन सभी का एंटर्टेंडमेंट करने आ रहे हैं पवन अरुनिता को देखने के लिए काफी सारे लोगों की भीड इखटा होने वाली है और एकसाइटमेंट अभी से बढ़ती जा रही है पवन अरुनिता डूइट परफॉर्मस भी देंगे और ना जाने क पर ना ता की रोमैंटिक केमिस्ट्री देखने के लिए फैन्स को बेस अबरी से इनतशार होता है पवन अरुनिता की मुलाकाथ कई लोगों से होने वाली है पवन अरुनिता के लिए ये शो बाकई बगभा बदा शोओ होने रहे है अभी इनके शो से जुड़ी और भी और इस शो के लिए कितने जादा एक्साइटेड हैं कॉमेंट बॉक्स में हमें ज़रूरत हैं। पवंदीप अरुनिता कांचिलाल को लेकर एक ऐसी हबर सामने आई है जिसे सुनने के बार आप सभी को जटका लग सकता है। पवंदीप अरुनिता को सुपस्टार सिंगर्टू के सेट से निकाल दिया गया है। कैसा क्या हुआ कि पवंदीप अरुनिता आने वाले विकेंड में नज़र नहीं आएंगे। के बिना शो की शूटिंग कर ली गई है क्योंकि उन्हें एक और शो को अटेंड करना है। दरसल सुपस्टार सिंगर्टू की शूटिंग मंगल बार को की जाती है। लेकिन मंगल बार को ही पवंदीप अरुनिता को दिल्ली के एक इवेंट को अटेंड करना है। गैल कंपनी का 9 अगस्त को दिल्ली में इवेंट होने वाला है। जिसमें पवन अरुनिता को बुलाया गया है। पवन अरुनिता इस शो में जबदस परफॉर्मस देने वाले है। पवन अरुनिता ने इस शो के लिए खुब मेहनत किये। और काफी तैयारियां भी किये। इतना ही नहीं इस शो के लिए पवन अरुनिता ने इस बाद सुपरस्टार सिंगाटू की शूटिंग भी नहीं किये। बिना पवन अरुनिता के सुपरस्टार सिंगाटू की शूटिंग हो रही है। कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर रता हैं इंडियन आइडल 13 के प्रोमो में कंटेस्टेंट अपनी सुरीली अवास में लोगों का एंटरेइन्मेंट करते नजर आ रहे हैं इंडियन आइडल 13 का प्रोमो देकर फैंस खुशी के मारे जूम बुटे हैं इंडियन आइडल 13 के ओडिशन का अगाज किया जाएगा मेकस ने इंडियन आइडल 13 को फ्लोट पर लाने की पूरी तयारी कर लिये टीवी गलियारे से कुछ समय पहले ही खावर आई थी कि नेहा ककर इंडियन आइडल 13 का हिस्सा बने वाली हैं बीते सीजन में ही नेहा ककर ने जज्ज की कुरसी संबाल लिये और बिना नेहा ककर के इस शो में मज़ा ही काएं निया ककल शुरू से ही इस शो से जुड़ी हुई है और उनके मिना इस शो में जाना ही नहीं सकती है बीते सीजन में निया ककल के साथ विशाल, ददलानी और हिमेश रेश्मिया भी जज के तौर पर नज़र आये थे इस बार भी इंडियन आइडल 13 में ये तीनों सितारे जज़ बन के नज़र आएंगे भई आपको बता दें इंडियन आइडल 13 का आम लोगों के बीच काफी क्रेज है इंडियन आइडल 13 में नज़र आने वाले कंटेंस्टेंड रातो रात स्टार बन जाते हैं बीते सीजन पवन दीप राजन और आरुनीता कांचिला सबसे बड़ा उधारन है पवन आरुनीता आज भी सुर्कियों में है इस बार भी पवन आरुनीता इंडियन आइडल में तड़का लगाने वाले हैं और आप तक तो पवन आरुनीता ने इंडियन आइडल के लिए एक वीडियो भी शेयर कर दिया है क्योंकि इस बार पवन दीप की बहन जोती दीप भी इंडियन आइडल में नज़र आने वाली है में बीती डात पवन आरुनिता ने इंडियन आइडल शो का प्रमोशन करते हुए एक वीडियो शेयर किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जल्दी जल्दी ऑनलाइन आडिशन दे सकते हैं और जो भी रह गया है वो आज यानि आखरी दिन इस शो में हिस्सा ले सकता है और ये मौका हास से जाने ना दें पवन अरुता दोनों अपने फैंस को जानकारी देते नजर आए आपको पवन अरुता कि ये वीडियो कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताए और साथ ही इंडियन आइडल में जोती दीप को देखने के लिए आप कितने एकसाइटेड है बताना बिलकुल न भूलें